गुड मॉर्निंग क्लास। आज हम लोग स्टार्ट करने चल रहे हैं अपना next unit, unit two. Unit two में जो हमें पढ़ना है वो क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, तो सबसे पहले तो हम उसको देख लें। देखिए, यूनिट टू एक ऐसी यूनिट है जिसको आप क्लास ट्वेल्थ में ऑलरेडी पढ़ चुके हो और बहुत ज़्यादा पढ़े हो। जितने भी सीबीएसई बोर्ड, यूपी बोर्ड या एससी बोर्ड कॉमर्स के स्टूडेंट होंगे वो जानते होंगे कि उन्होंने यूनिट टू में पार्टनरशिप कितने अच्छे से पढ़ा था। अब जो इसमें कॉमर्स साइंस के स्टूडेंट हैं वो थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो उनको पूरा का पूरा ये यूनिट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इस यूनिट में एमसीक्यू पैटर्न के हिसाब से सिर्फ और सिर्फ रेशियो निकालना रहता है। और अगर सब्जेक्टिव पैटर्न भी देखें तो रेशियो वगैरह अगर आप निकालना जान गए अच्छे से तो आपका ये पूरा यूनिट कंप्लीट। तो स्टार्ट करते हैं हम। सबसे पहले सिलेबस डिस्कस कर लेते हैं कि क्या-क्या सिलेबस है। तो आपको जो पढ़ना है वो पढ़ना है पार्टनरशिप अकाउंट में admission, retirement and death of partners, dissolution of partnership firm. अब सर ये क्या है? एडमिशन का मतलब होता है कि जब पार्टनर्स फर्म में एडमिट हो, यानी कि नए पार्टनर्स फर्म में आए। रिटायरमेंट एंड डेथ यानी कि कोई पार्टनर जा रहा है फर्म छोड़कर या उसकी मृत्यु हो जाए। डिसोल्यूशन का मतलब होता है फर्म को समाप्त कर देना। तो उसको हमने लेक्चर में डिवाइड किया है। जो हमारा पहला लेक्चर है वो है एडमिशन ऑफ पार्टनर्स, दूसरा लेक्चर है प्रैक्टिकल प्रॉब्लम ऑफ एडमिशन, तीसरा लेक्चर रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर, चौथा lecture practical problem of retirement और लास्ट लेक्चर है dissolution of firm and practical problem. छोटा है लास्ट वाला तो इसलिए एक ही में कर लिया। और आपकी इसकी डिस्क्रिप्टिव नोट जो है वो डाउनलोड सेक्शन में अवेलेबल है ईआरपी पे, वहां से जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आइए सबसे पहले admission of partnership theoretical points. Theoretical points जानने से पहले थोड़ा सा हमें पार्टनरशिप में क्या-क्या चीजें उसकी थ्योरी पढ़नी पड़ेगी कि किसको हम फर्म कहते हैं, क्या होता है पार्टनरशिप, एसेंशियल फीचर्स क्या होते हैं, पार्टनरशिप डीड क्या होता है, ये सारी चीजें हमें जाननी है, क्योंकि इसके जाने बगैर हम आगे बढ़ ही नहीं सकते। क्योंकि बार-बार मैं एक वर्ड यूज करूंगा फर्म, पार्टनर्स, पार्टनरशिप, और आपको पता ही नहीं होगा कि ये क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि पार्टनरशिप, पार्टनर्स और फर्म क्या होती है। तो अकॉर्डिंग टू सेक्शन फोर किसके, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932। अब इसकी भी एक कहानी है कि इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 क्या है। तो ये जो कोई भी नियम कानून, भारत में कोई भी नियम कानून जो चलता है वो किसी ना किसी एक्ट से चलता है। जैसे कंपनी को अगर चलाना हो तो कंपनी एक्ट 2013, पहले 1956 थी, ठीक है। फिर सोल प्रोप्राइटर, फिर उसके बाद जो है कोई कॉन्ट्रैक्ट वगैरह अगर हम लोग करते हैं, एग्रीमेंट वगैरह करते हैं, तो उसका, उसके लिए जो एक्ट गवर्न होता है वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872। फिर निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, चेक वगैरह या बिल्स रिसीवेबल वगैरह के पेमेंट के लिए यूज होता है। उसी तरह पार्टनरशिप बिजनेस से रिलेटेड अगर कोई, अ, काम कर रहे हैं या ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, तो उसके लिए पार्टनरशिप एक्ट 1932 क्या कहता है? जब दो या दो से ज्यादा लोग, कितने, इसका मतलब है कि पार्टनरशिप में मिनिमम पार्टनर कितने होने चाहिए, पार्टनरशिप फर्म में मिनिमम पार्टनर कितने होने चाहिए, तो मिनिमम पार्टनर होने चाहिए दो। यहाँ पे बोल दिया ना इसने, two or more person join hand to set up a business and share its profit and losses. They are said to be in partnership, section 4 of the Indian Partnership Act 1932. क्या डिफाइन कर रहा है? Define partnership as the relation between, किसके बीच में? Person who have agreed to share the profit of a business carried on by all or any of them acting for all. मतलब कि दो या दो से ज्यादा लोग मिलकर किसी फर्म को एस्टैब्लिश करते हैं जहां पर वो प्रॉफिट बांटते हैं, और प्रॉफिट या लॉस, सिर्फ प्रॉफिट ही नहीं, प्रॉफिट या लॉस बांटते हैं, और उनमें से किसी एक के द्वारा बिजनेस चलाया जाए या सबके द्वारा, एक्टिंग फॉर ऑल। यह है पार्टनरशिप। तो पार्टनरशिप के लिए दो या दो से ज्यादा आदमी और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, ये होना जरूरी है। अब जो इस बिजनेस में इन्वॉल्व लोग होते हैं, जो इसके मेंबर्स होते हैं, उनको बोला जाता है Partners, और इस बिजनेस को बोला जाता है firm. Person who have entered into partnership with one another are individually called partners. और उन Partners के समूह को क्या बोलते हैं? Firm. The name under which the business is carried is called the firm name. A partnership firm has no separate legal entity. अब फीचर्स क्या है पार्टनरशिप फर्म के? तो फीचर्स है कि कम से कम दो या दो से ज्यादा लोग, तो मिनिमम कितने? दो। मैक्सिमम कितने? तो पार्टनरशिप एक्ट के अकॉर्डिंग मैक्सिमम 50 होंगे और कंपनी एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग मैक्सिमम 100 होंगे। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछता है बार-बार कि मिनिमम Partners की संख्या कितनी होगी या मैक्सिमम Partners की संख्या कितनी होगी, ये क्वेश्चन आपसे अराइज होता है कि किसी पार्टनर, ये हमेशा ये अराइज होता है। कंपनी, कंपनी भी जब आप पढ़ेंगे ना तो वहां पे भी पूछेगा कि पब्लिक लिमिटेड कंपनी में या प्राइवेट कंपनी में या पब्लिक कंपनी में मिनिमम मेंबर्स कितने होंगे। Agreement. Partnership is the result of an agreement between two or more person to do business and share its profit and losses. Partnership is the result of, partnership क्या होता है? दो लोगों के बीच में किया गया एग्रीमेंट का रिजल्ट होता है, जिसमें वो करते हैं एग्रीमेंट कि हम लोग आपस में प्रॉफिट या लॉस को किस तरह बांटेंगे। Agreement should be to carry on some business.
एग्रीमेंट जो है वो कुछ बिजनेस कैरी ऑन करता है। Agreement should be to carry on some business. Mere co-ownership of a property does not amount to partnership. देखिए एग्रीमेंट जो होगा Partners के बीच में वो किसी बिजनेस को चलाने के लिए होगा। अब मान के चलिए कि सपोज हम और मेरा एक दोस्त दोनों जो है एक प्रॉपर्टी खरीद लिए, रजिस्ट्री करा लिए, तो उस प्रॉपर्टी में मैं और मेरा दोस्त दोनों ने अपने नाम पे रजिस्ट्री कराई, दोनों के नाम पे वो रजिस्ट्री है, तो क्या हम दोनों पार्टनर हो गए क्योंकि दो लोग हैं? नहीं, हम दोनों के बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए और एग्रीमेंट में मेंशन होना चाहिए कि हम एक बिजनेस करेंगे, व्यवसाय। म्यूचुअल एजेंसी आपसी सहयोग की एजेंसी होती है क्योंकि इसमें कोई एक पार्टनर या फिर सारे पार्टनर मिलकर एक्ट करते हैं, कार्य करते हैं। शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट, यहाँ पे एक प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होना चाहिए प्रॉफिट या लॉस का एग्रीमेंट में। लायबिलिटी ऑफ Partners, Partners की लायबिलिटी क्या है? Each partner is liable jointly with all other partner and also severally to the third party. मतलब एक पार्टनर लाइबल है अदर Partners के लिए भी और थर्ड पार्टी के लिए भी, for all act of firm done while he is partner. Firm जो भी कार्य करेगी उसके लिए जब वो पार्टनर था। अब बात करते हैं पार्टनरशिप डीड की। पार्टनरशिप डीड क्या होता है? पार्टनरशिप डीड जो है एक रिटर्न डॉक्यूमेंट। देखिए जरूरी नहीं कि पार्टनरशिप डीड रिटर्न ही हो, ओरल भी होता है, लेकिन रिटर्न होता है तो ज्यादा बेहतर है क्योंकि किसी डिस्प्यूट के केस में जब आप कोर्ट में जाते हैं तो कोर्ट सबसे पहले आपसे आपकी डीड माँगता है। तो आज के समय पे कोई भी फर्म है जो बिजनेस कर रही है तो उसने अपना एक पार्टनरशिप डीड बना रखा है, कोई भी मौखिक ज्ञान के ऊपर नहीं, लेकिन पार्टनरशिप डीड का रिटर्न होना कंपल्सन कहीं पे भी नहीं है, लेकिन कंपलसरी ना होने पे उसके नुकसान हैं, तो इसलिए लोग पार्टनरशिप डीड को रिटर्न में रखते हैं। पार्टनरशिप डीड होता क्या है? पार्टनरशिप डीड Partners और फर्म के बीच के रिलेशन को एक्सप्लेन करता है कि Partners की एंट्री कैसे हो। पहले चीज तो उसमें Partners का नाम, Partners का पता, Partners का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, Partners की कैपिटल, Partners का, अ, नियम कानून सारा जो एग्जिस्टिंग पार्टनर है उनका होगा। फिर नया पार्टनर कैसे आएगा, आएगा तो उसके लिए वोटिंग होगी तो कितने वोट होने चाहिए। फिर उसके बाद कोई पार्टनर अगर रिटायर होता है तो उसको क्या-क्या दिया जाएगा, कोई पार्टनर अगर डेथ हो जाती है तो उसको क्या दिया जाएगा, किसी पार्ट फर्म के डिसोल्यूशन होने पर प्रॉफिट वगैरह कैसे बांटा जाएगा, लायबिलिटी वगैरह कैसे डिस्चार्ज की जाएगी, इन सारी चीजों की डिटेल पार्टनरशिप डीड में होती है। Partnership come into existence as a result of agreement among the partners. The agreement can be either oral, मैंने कहा ना, या तो ये मौखिक हो सकता है या तो ये लिखित हो सकता है, ओरल और रिटन।
The Partnership Act does not require that the agreement must be in writing. ये अभी मैंने कहा कि पार्टनरशिप एक्ट कहता है, जरूरी नहीं, पार्टनरशिप एक्ट कहीं पे नहीं कहता कि आपकी पार्टनरशिप डीड जो है वो रिटर्न हो। It generally contains the detail about all aspects affecting the relationship between the partner, including the objective of business, contribution of capital by each partner, ratio in which the profit and loss will be shared by partner, entitlement of partner to interest on capital, interest and loan, etc. अब यहाँ पे कुछ अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन है जो कि बताना हमें जरूरत है, क्योंकि एमसीक्यूज में ये पूछ लेता है, नहीं भी पूछता तो आपके लिए नॉलेज रखना इसकी जरूरत है। Profit sharing ratio, if partnership deed is silent, अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है about profit sharing ratio, the profit and loss of the firm are to be shared equally by the partner irrespective of their capital contribution. पहली चीज, अगर साइलेंट है तो। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो किसी भी तरह का कोई इंटरेस्ट ऑन कैपिटल Partners को प्रोवाइड नहीं करना है। और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, अगर पार्टनरशिप डीड साइलेंट है तो किसी भी तरह का कोई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी नहीं लेना है। और इंटरेस्ट ऑन लोन, अगर partner in if any partner has advance या किसी भी पार्टनर ने अगर कोई लोन वगैरह फर्म को दिया है तो उसको मिनिमम इंटरेस्ट 6% पर एनम मिलना चाहिए। अब बात आती है Partners के कैपिटल अकाउंट की। Partners का कैपिटल अकाउंट, क्योंकि पार्टनर जब आता है तो अपने साथ क्या लेकर आता है, कैपिटल। तो जब कैपिटल लेकर आ रहा है तो जाहिर सी बात है कि उसका कैपिटल अकाउंट भी मेंटेन होगा। तो कैपिटल अकाउंट में क्या-क्या चीजें आती हैं? कैपिटल अकाउंट में उसकी कैपिटल आती है। पार्टनर जो कुछ भी फर्म में कमाता है वो उसकी कैपिटल अकाउंट में आती है। जैसे पार्टनर अगर प्रॉफिट कमाएगा कैपिटल में, रिजर्व होगा कैपिटल में, किसी भी तरह का सैलरी, कमीशन, वो सारे के सारे कैपिटल में। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर पे कर रहा है तो भी कैपिटल में, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग रिसीव कर रहा है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग पे कर रहा है तो भी कैपिटल में, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर रिसीव कर रहा है तो भी कैपिटल अकाउंट में जाएगा। अगर वो पूंजी निकालता है जिसको हम ड्राइंग कहते हैं तो वो भी कैपिटल अकाउंट में जाएगा। तो यहाँ पे दिया हुआ है the this include the amount of money brought in as capital, withdrawal of capital, share of profit, interest on capital, interest on drawing, partner salary, commission to partner, etcetera. अब पार्टनर कैपिटल अकाउंट बनाने के दो तरीके हैं, एक तो है फिक्स्ड कैपिटल मेथड और एक है flexible capital method. Fix capital method में जो कैपिटल आपकी बिगिनिंग में रहती है वही कैपिटल आपके एंड में रहेगी और इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होता।
ये फिक्स कैपिटल मेथड है। तो सर जो हम प्रॉफिट या इंटरेस्ट ऑन कैपिटल या जो सैलरी कमीशन वगैरह जो भी हम कमाते हैं, फिर वो कहाँ लेके जाएँगे? वो आपका एक अलग अकाउंट ओपन होगा, करंट अकाउंट। तो फिक्स कैपिटल मेथड में टोटल कितने अकाउंट ओपन होते हैं? दो, एक कैपिटल और दूसरा करंट। और फ्लेक्सिबल में कितना? एक। ओपनिंग कैपिटल में सारी चीजें, आपका share of profit, reserve, profit on revaluation, interest on capital, सब चीजें जोड़कर और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग या किसी भी तरह की कोई ड्राइंग है या किसी भी तरह का कोई लॉस है, उसको माइनस करने के बाद जो वैल्यू आती है वो आपकी क्लोजिंग कैपिटल होती है। देखिए आगे बढ़ते हैं इसी के बारे में डिटेल्स। ये तो मैंने सिर्फ एक लेमैन बताया है, अब देखते हैं थ्योरी में क्या लिखा है। Under the fixed capital method, the capital of the partner shall remain fixed unless additional capital is introduced or a part of capital is withdrawn as per the agreement among the partner. All items like share of profit and loss, interest on capital, drawing, interest on drawing, etc. are recorded in a separate account called partner's current account. Fluctuating capital method. Under the fluctuating capital method, only one account, that is capital account, is maintained for each partner. All the adjustments such as share of profit and loss, interest on capital drawing, interest on drawing, salary or commission to partner, etc. are recorded directly in the capital account of the partners. जब नया पार्टनर फर्म में आता है, admission of a new partner, जब नया पार्टनर फर्म में आता है, one when firm acquire additional capital or managerial help or both for the expansion of its business, a new partner may, may be admitted to supplement its existing resource. According to Partnership Act 1932, a new partner can be admitted into the firm only with the consent of, बगैर कंसेंट के या पार्टनरशिप डीड में मेंशन रूल्स रेगुलेशन के किसी की भी एंट्री नहीं हो सकती। तो जब पार्टनर फर्म में आता है तो उसको क्या मिलता है? उसको मिलता है अधिकार। किस पर अधिकार? फर्म के एसेट को बांटने का अधिकार या उसका हिस्सा, और फर्म के लाभ में उसका हिस्सा, ये उसका अधिकार है। ठीक है। अब आती है बात next, new profit sharing ratio. जब पार्टनर आएगा तो जाहिर सी बात है कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बदल जाएगा। पहले, पहले वन इस टू वन के रेशियो में बांट रहे थे, तो one by two, one by two यानी आधा आधा। मान लो कोई नया पार्टनर आया, अब वो अपने, वो भी उतने के लिए हिस्से के लिए आया, तो वो भी one, one is to one is to one में बांट रहा है, तो यानी कि अब क्या हो गया, वन थर्ड वन थर्ड। पहले फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट था, अब कितना हो गया, thirty three percent thirty three percent. तो नए पार्टनर के आने से आपका प्रॉफिट तो कम हुआ, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। तो यहाँ पे एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालना। कब निकाला जाता है? जब पार्टनर आता है और जब पार्टनर जाता है।
When the new partner is admitted, he acquires his share in profit from the old partners. In other words, on the admission of a new partner, the old partner sacrifice a share of profit, their profit in favor of the new partner. अब आत, आती है बात नेक्स्ट सैक्रिफाइंग रेशियो की। भाई पहले हम लोग वन is to one में बांट रहे थे ए और बी, यानी कि फिफ्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट। फिर आया सी, नया पार्टनर, <coughs> सॉरी, सी के आने से अब जो हिस्सा हो गया वन थर्ड वन थर्ड हो गया। तो इसका मतलब है कि सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन ए ने दिया, क्योंकि फिफ्टी में से thirty three point three three minus करिए, और बी ने भी इतना दे दिया, तो इन दोनों ने अपना सेक्रीफाइस किया ना, क्योंकि सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन और सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन जोड़ेंगे तो thirty three point three three C का निकलेगा, यानी कि ए और बी ने जो दिया उसी से सी का हिस्सा बन रहा है। तो ए और बी ने अपना सेक्रीफाइस किया। तो जब नया पार्टनर आता है तो गुडविल लेकर आता है, अभी आगे बताऊंगा। जब नया पार्टनर आता है तो गुडविल लेकर आता है, तो वो जो गुडविल है वो पुराने पार्टनर बांट लेंगे। किस रेशियो में? सैक्रिफाइसिंग रेशियो में। और सैक्रिफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला है old ratio minus new profit sharing ratio. ठीक है, अब आते हैं गुडविल, बहुत इंपॉर्टेंट है गुडविल। गुडविल की हमें वैल्यूएशन करना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नया पार्टनर आ रहा है, उससे हम लोग पहले ही बोल देते हैं एडमिशन के समय, भाई देखो तुम्हें आना है तो इतनी कैपिटल और इतनी गुडविल लेकर आओ। अगर पुरानी फर्म है तो जाहिर सी बात है गुडविल लाना ही पड़ेगा, क्योंकि इतने साल तक हम लोगों ने काम किया है, इस फर्म को हम लोगों ने स्टैब्लिश किया है। तुम आओगे डायरेक्टली प्रॉफिट में हिस्सा लेने लगोगे, लेकिन जो हम लोगों ने इतने साल तक मेहनत करके इसकी गुडविल बनाई उसकी वैल्यू तो भी हमें चाहिए, तो उसके लिए गुडविल की वैल्यूएशन करनी पड़ती है। अच्छा, गुडविल की वैल्यूएशन कब करनी पड़ती है वो तो बात की चीज़ है, फिर गुडविल हम निकालेंगे और निकाल कर जो पार्टनर्स गुडविल ला रहा है उस गुडविल को हम बांटेंगे। किस रेशियो में बांटेंगे? जिस रेशियो में ओल्ड पार्टनर ने सेक्रीफाइस किया है, सैक्रिफाइसिंग रेशियो में। बस सैक्रिफाइसिंग रेशियो का काम सिर्फ इतना है कि जो पार्टनर गुडविल लाता है, नया पार्टनर जो गुडविल लाता है उसको हम बांटते हैं पुराने पार्टनर्स के बीच में। Need for valuation of goodwill, goodwill के वैल्यूएशन की क्या जरूरत है, क्यों करते हैं? तो पहला है change in profit sharing ratio among the existing partner. मतलब जब प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो एग्जिस्टिंग पार्टनर है उनमें बदलाव हो जाता है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बदलाव हो जाता है, तो हमें गुडविल के वैल्यूएशन की जरूरत पड़ती है। जब कोई पार्टनर आता है तब गुडविल निकालते हैं, जब कोई पार्टनर जाता है तब गुडविल निकालते हैं, जब कोई पार्टनर मर जाता है तब गुडविल निकालते हैं। और अगर फर्म डिसॉल्व हो जाती है, फर्म डिसॉल्व का मतलब है कि जब हम फर्म को बेच रहे हैं तब हमें गुडविल निकालना पड़ेगा।
या अपनी फर्म को किसी दूसरी फर्म के साथ मिला देते हैं, अमलगमेट कर देते हैं, तब हमें गुडविल की वैल्यूएशन करनी पड़ेगी। गुडविल के वैल्यूएशन के तीन मेथड हैं, average profit method, super profit method और कैपिटलाइजेशन मेथड। फिर आते हैं हम revaluation of asset and reassessment of liabilities. जब पार्टनर आता है, कोई नया पार्टनर आता है, तो देखो यहाँ पे हमें एसेट की, देखो जैसे मान के चलो कि हमने 2010 में बिजनेस स्टार्ट किया फर्म, अब 2010 से लेकर 2020 तक हमने, मान लो जुनैद ने और राम ने, दोनों ने बिजनेस मिलकर स्टार्ट किया। इतने साल तक हम लोगों ने फर्म की एसेट वगैरह जोड़ी, ठीक है। 2010 में कुछ एसेट खरीदी थी, तो एक बार बताओ कि उसकी जो वैल्यू 2010 में होगी वही वैल्यू 2020 में भी होगी, इंक्रीज हो गई होगी। अब जो नया पार्टनर आ रहा है, नया पार्टनर आ रहा है, वो आ रहा है 2020 में। अगर हम रिवैल्यूड नहीं करेंगे, 2010 की खरीदी गई संपत्ति थी, 2020, 2000 मान लो 30 में जब उसको हम फर्म को समाप्त करेंगे तो 2010 में खरीदी गई संपत्ति का मान लो 10 लाख रुपए वैल्यू थी, 2030 में उसकी 1 करोड़ रुपए वैल्यू है, तो जाहिर सी बात है कि जो नया पार्टनर है उसको भी प्रॉफिट में उस, उस प्रॉफिट में हिस्सा मिल जाएगा जो, जो संपत्ति उसके द्वारा खरीदी नहीं गई या उसके सामने थी ही नहीं। तो यहाँ पे क्या करते हैं कि 2010 में की गई संपत्ति को, परचेस की गई संपत्ति को हम रिवैल्यूट करेंगे, पर संपत्ति या लायबिलिटीज दोनों को हम रिवैल्यूट करेंगे 2020 में नए पार्टनर के आने के समय। अच्छा, रिवैल्यूएशन अकाउंट सिर्फ नए पार्टनर के आते समय नहीं बनता, नए पार्टनर के आने पे, पुराने पार्टनर के जाने या उनकी डेथ हो जाने पे बनता है। At the time of admission of a new partner, it is always desirable to ascertain whether the asset of the firm are shown in the books at their current values. In case the assets are overstated or understated, these are revalued. अगर ज्यादा, ज्यादा एसेट की वैल्यू हो गई या कम हो गई तो उसको हमें अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में रिवैल्यू करना पड़ेगा। Similarly, a reassessment of liabilities is also done. Same इसी तरह हमें लायबिलिटीज का भी रीअसेसमेंट करना पड़ेगा। At time there may also be some unrecorded, और उस समय हो सकता है दो, जब नया पार्टनर आ रहा है या पुराना पार्टनर जा रहा है तो कोई अनरिकॉर्डेड एसेट या कोई अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज है तो उसको भी हमें रिकॉर्ड करना पड़ेगा। फिर उसके बाद दोनों साइड का बैलेंस करते हैं, बैलेंस करने पे या तो प्रॉफिट आएगा या लॉस आएगा, तो चाहे प्रॉफिट आए या लॉस आए उसको हम पार्टनर्स में बांटेंगे। किस में बांटेंगे, कौन से रेशियो में बांटेंगे, ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, यही कह रहा है ना कैपिटल अकाउंट ओल्ड पार्टनर्स।
तो ये आपके इतने टॉपिक में एडमिशन ऑफ पार्टनरशिप में जो इंपॉर्टेंट चीजें थी वो इतनी थी। क्या था, क्या क्वेश्चन यहाँ पे अगर डिस्क्रिप्टिव में जाते हैं तो क्या क्वेश्चन बनता है कि what is partnership explain and essential feature of partnership explain. अगर बनता है, वैसे थ्योरी तो बहुत कम ही पूछता है इसमें, प्रैक्टिकली पूछता था डिस्क्रिप्टिव के केस में, लेकिन अगर बनता है तो क्या बनता है कि what is partnership explain and essential feature of partnership. ठीक है, अब आइए one liner, partnership firm governed by partnership act 1932। Minimum number of partner in a firm is 2, maximum number of partner as per Company Act 100, maximum number of partner 50. Partnership deed contain, partnership deed है ये, contain all details about all aspect affecting the relationship between the partner. In which document partnership rules and regulation are written, so that is partnership deed. Partnership entitled to get an interest on the loan amount at the rate of 6% per annum. How many method for preparation of capital account? तो यहाँ पे दो मेथड हैं। Under fixed method number of account prepare दो, कौन कौन से, एक कैपिटल और दूसरा current. Under flexible method, flexible method number of account prepare तो सिर्फ एक। कह रहा है कि पांच चीजें लिखिए debit side of capital account के, तो debit side of capital account के पांच चीजें, तो ड्राइंग, ठीक है, interest on capital, loss, loss on revaluation, और अगर आप गुडविल विड्रॉ करते हैं तो, इतनी चीजें आती हैं। फिर कह रहा है कि credit side of capital account के, तो ओपनिंग कैपिटल पहली चीज, plus profit plus profit on revaluation plus reserve plus goodwill जो नया पार्टनर लेकर आ रहा है, ओपनिंग कैपिटल हो गया, प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन हो गया, रिजर्व हो गया, गुडविल हो गई फर्म की, और Partners की कोई इनकम हुई तो, जैसे पार्टनर सैलरी, पार्टनर कमीशन, ये सब हुआ तो। Formula for sacrificing ratio, old ratio minus new. फिर कह रहा है प्रॉफिट और लॉस डिस्ट्रीब्यूट और revaluation is distributed among the partner in the old ratio. फिर कह रहा है at the time of admission of a new partner, general reserve appearing in the old balance sheet is transferred to partners capital account. फिर कह रहा है at the time of admission of a partner, undistributed profit appearing in the balance sheet of old firm is transferred to capital account of partners in ratio in old ratio. ठीक है, फिर इन्होंने पूछा है debit side item of revaluation and credit side item of revaluation. ठीक है, तो वो तो हमने आपको बता दिया। अब अगर इसमें फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मेरे से व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं। चलिए, thank you class.